आदरणीय साथियों नमस्कार। 45 दिवसीय पठन अभियान यानी 45 Days Reading Campaign जो कि 1 नवंबर से 15 दिसंबर 2022 के लिए संचालित है, इसमें पाँचवें सप्ताह की गतिविधियां हमें प्राप्त हो चुकी हैं जो इस प्रकार हैं। बाल वाटिका कक्षा एक एवं दो के बच्चों हेतु गतिविधियां। सोमवार सुनो कहानी कुट्टी, मंगलवार पढ़ो कहानी चुन्नू मुन्नू का नहाना, बुधवार सुनो कहानी अकेली मछली, गुरुवार पढ़ो कहानी पू बू, शुक्रवार सुनो कहानी सूरज की सूझबूझ, शनिवार पढ़ो कहानी जलेबी। इसी क्रम में कक्षा तीन, चार व पाँच के बच्चों हेतु गतिविधियां इस प्रकार हैं। सोमवार पढ़ो कहानी रंग, मंगलवार पढ़ो कहानी क्या देखती है अनु, बुधवार पढ़ो कहानी बोलो एक सांस में, गुरुवार पढ़ो कहानी निराली दादी, शुक्रवार पढ़ो कहानी धूल का एक कण, शनिवार पढ़ो कहानी मुफ्त की कुल्फी। इसी तरह कक्षा छः, सात व आठ के बच्चों हेतु गतिविधियां इस प्रकार हैं। सोमवार पढ़ो कहानी उल्लू पटाया, मंगलवार पढ़ो कहानी घाट की मायावी बिल्ली, बुधवार पढ़ो कहानी पांच खंभों वाला गांव, गुरुवार पढ़ो कहानी भंवरों के संसार में, शुक्रवार पढ़ो कहानी मेढक की तरकीब, शनिवार सुनो कहानी हंसो मत राम गोरू मेमने। पाठ उपरांत की जाने वाली गतिविधि। कहानी सुनाने या पढ़ाने के बाद बच्चों के साथ विभिन्न प्रकार की गतिविधियां की जा सकती हैं। इसी क्रम में इस सप्ताह आप बच्चों से किसी पढ़ी हुई कहानी के कुछ चित्र चुनकर नई कहानी बनाने या लिखने के लिए कहें। इसके लिए आप दिए गए ग्राफिक ऑर्गेनाइजर या रेखा चित्र का उपयोग कर सकते हैं। सप्ताह विशेष गतिविधि, drop everything and read dear, सब कुछ छोड़ दो और पढ़ो। शिक्षक, बच्चे और अभिभावक मिलकर किसी एक निश्चित दिन और समय पर स्कूल में या घर पर कम से कम 20 मिनट तक पढ़ें। इसके लिए एक समय तय किया जा सकता है। स्कूल में मौजूद सभी छात्र, शिक्षक, कर्मचारी यह सुनिश्चित करें कि वे इस गतिविधि के लिए तैयार रहें और कुछ पठन सामग्री लाएं। प्रिंट प्रिंट सामग्री किसी भी फॉर्मेट में हो सकती है, पोस्टर, किताबें, कोई प्रचार, कोई सूचना, रैपर या छपी जानकारी इत्यादि। पढ़ना कभी भी और कहीं भी हो सकता है, बाग में, घर में, स्कूल में, झूले पर, आंगन में इत्यादि। पढ़ना किसी भी स्वरूप में हो सकता है, अकेले साथियों के साथ, शिक्षकों के साथ, दादा दादी या नाना नानी के साथ या माता पिता के साथ।
चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली। हर सप्ताह चुन्नू मुन्नी की भाषा बोली का एक एपिसोड हमारे साथ साझा किया जाता है, जिसे हम बच्चों के साथ मिलकर जरूर देखें। धन्यवाद।